नमस्कार साथियों, स्वागत है यूट्यूब चैनल Bpositive में। और यहाँ हम आपसे डिस्कस करेंगे दिसंबर 2022 का जो Monthly current affairs है। आपको पता ही है, थोड़ा सा क्रिप्सी और जो इम्पोर्टेंट फैक्ट्स हैं वो मैं इसमें मतलब शामिल रखता हूँ, शामिल करता हूँ। तो I hope आपको जो ये जो सीरीज़ है वो पसंद आ रही होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं और शुरू करते हैं अपना show. Let's begin this show. तो सबसे पहले और सबसे बड़ी न्यूज़ यही है कि साउथ कोरिया की एक हैं मीना सुई चोई करके, जिन्हें मिस अर्थ 2022 अवार्ड मिला हुआ है। कहाँ हुआ था ये? को मनीला में, याद रखना है आपको। ये है उनका इमेज, आप यहाँ देख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद इसके साथ कुछ और जो आ, बोल सकते हैं कि अवार्ड्स होते हैं, जैसे मिस फायर और मिस वाटर, मिस एयर, तो इनके भी हमने नाम दिए हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। जैसे कि ये अंडेरा एगुलेरा कोलंबिया की हैं। अगर हम बात करें मिस वाटर 2022 की तो नदीम आयूब पैलेस्टाइन की हैं, और मिस एयर जो हैं वो सेरिदन मार्टलोक ऑस्ट्रेलिया की हैं। तो एग्जाम्स में क्या होता है कि इतना तो शायद नहीं पूछते, ये कभी-कभी पूछ सकते हैं कि जो मिस अर्थ कंपेन होता है उसमें कौन-कौन से अवार्ड्स और दिए जाते हैं, तो आपको याद रखना है। चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट। तो स्टीफन फ्रपार्ट, अगर हम बात करें ये स्टीफन फ्रपार्ट जो कि पहली लेडी हैं जिन्होंने एक फुटबॉल मैच में एज ए रेफरी काम किया है, उनकी इमेज हम देख लेते हैं, ये है, ठीक है। तो इन्होंने पहली बार एक रेफरी हुई है जो कि मेंस फुटबॉल में एक एज ए रेफरी काम किया है इन्होंने। वो मैच किस किस के बीच में हुआ था ये भी लिखा हुआ है, तो जर्मनी और कोस्टा रिका के बीच में हुआ था। इमेज इनकी आप देख ही रहे हैं। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। एक पोलिंग बूथ है गिर सोमनाथ डिस्ट्रिक्ट में, गुजरात में, उसमें 100% पोलिंग हुई, ठीक है। अब हुआ क्या कि वहाँ पर जो वोटर थे वो सिर्फ एकमात्र थे जिनका नाम था महंत हरिदास उदय सिंह, ठीक है, ये थे, और ये उनकी इमेज मैंने दे रखी है, आप इनको देख सकते हैं। तो इकलौते उस जो पोलिंग बूथ में वो वोटर थे और उन्होंने वोट डाला, तो ही एक है कि 100% हुआ है। अब देखिए एग्जाम्स में दो चीज़ें पूछी जा सकती हैं, एक तो इनका नाम कि क्या नाम था उनका, क्योंकि सिंगल वोटर उस पोलिंग बूथ में था। दूसरा कहाँ 100% पोलिंग हुई है, क्योंकि ये रेयर ही होता है कि 100% कहीं रिकॉर्ड हो वोटिंग का, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट की। तो अग्नि वॉरियर एक बायलैटरल एक्सरसाइज हुई है सिंगापुर और इंडियन आर्मी के बीच में, ठीक है, ये एक उसकी पिक है। नेक्स्ट बढ़ लेते हैं। तीन इंडियन ओरिजिन वीमेन जो हैं उनको 60 साइंटिस्ट, टेक्नोलॉजिस्ट, इंजीनियर और मैथमेटिक्स, जो कि ऑस्ट्रेलिया के सुपरस्टार एक स्कीम है स्टेम, उसके तहत मिलता है। उनका नाम है नीलिमा कदियाला, डॉक्टर अना बबू रा-, बबू रमानी और डॉक्टर इंद्रानी मुखर्जी। हम बात कर लेते हैं उनकी इमेजेस की, तो ये इमेजेस हैं।
अब हम आपको बताते हैं डिटेल्ड में कि क्या कि इन तीन लोगों को चुना गया है, जो एक ऑस्ट्रेलिया का स्टेम करके क्या बोल सकते हैं कि एक प्रावधान है लोगों को पुरस्कृत करने का। स्टेम किस किस फील्ड में दिया जाता है, तो S T E M, science, technology, engineering and mathematics. तो ये तीन चुने गए हैं। नाम इनका पूछा जा सकता है, तो आप यहाँ पे बैक में आके एक बार नाम इन पे, इनका जो नाम है ये, ये और ये यहाँ फोकस कर सकते हैं। एक्चुअली क्या होता है कि एग्जाम्स में ना वीमेन सेंट्रिक क्वेश्चंस बहुत आते हैं, इस वजह से मैंने सोचा कि चलो इसको आप साथ रख देते हैं। चलिए, एक बुक है जिसका नाम है the Chipko movement a people's history, ठीक है, इसको लिखा है शेखर पाठक ने, ये पिक है। तो आपको याद रखना है कि कभी-कभी पूछ सकते हैं कि हाल ही में ये बुक रिलीज हुई है तो उसके कौन लेखक हैं। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। आपने आर आर मूवी तो देखी होगी या आपने बाहुबली देखी होगी, तो उसके जो डायरेक्टर हैं एस एस राजामौली, उनको बेस्ट डायरेक्टर अवार्ड मिला हुआ है आर आर फिल्म के लिए New York film critic circle 2022 का, ठीक है। तो इनकी इमेज आप देख ही रहे हैं, काफ़ी <laughs> देखने में अच्छे लग रहे हैं। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। रिसेंट रिपोर्ट्स जो कंट्री, जो कंट्रीज़ हैं risk of mass killing, mass killing आप समझ ही रहे होंगे ना, मास किलिंग, मास किलिंग का मतलब अब बताने की जरूरत तो है नहीं कि एकदम से बहुत ज़्यादा लोगों का की हत्या की जाने का शक जो है वो अभी दिखाया गया कि कौन-कौन सी कंट्रीज़ हैं जो रिस्क में हैं। किसने निकाली है, तो यूएस का एक थिंक टैंक है जिसको बोला जा रहा है, जिसको बोला जाता है अर्ली वार्निंग प्रोजेक्ट, ठीक है। उसमें इंडिया को एट्थ नंबर पर रखा गया है। पहले नंबर पर पाकिस्तान, फिर यमन, फिर म्यांमार, इथोपिया, नाइजीरिया और अफगानिस्तान, ये नाम दिए हैं आप देख पा रहे होंगे। तो इंडिया को आठवें नंबर पर रखा गया, ये थोड़ा सा कंसर्निंग है। चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट। तो उत्तर प्रदेश ने एक स्कीम लॉन्च की है, one district one sport, one district one product करके भी आया था, और वन डिस्ट्रिक्ट वन स्पोर्ट। तो याद रखना है, कभी कभी एग्जाम से पूछा जाता है कि ये किसने या किस स्टेट ने ये स्कीम निकाली हुई है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नागपुर मेट्रो ने एक सक्सेसफुली क्रिएट किया है, एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है, गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज करवाया है। किसके लिए? The longest double decker metro बनाने के लिए, ठीक है। मतलब एक के ऊपर दूसरी मेट्रो जाएगी। कितने? 3140 मीटर्स का ये लंबा जो डबल डेकर मेट्रो स्टेशन होगा वो होगा। चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट। तो B one, B twenty one raider, ये एग्जाम में कभी कभी आ जाएगा कि ये वर्ड दे दिया जाएगा, ये क्या है? तो ये एक न्यूक्लियर पेलोड को कैरी करने वाला एक बॉम्बर एयरक्राफ्ट है, ठीक है। आप इमेज में आप देख पा रहे होंगे कि ये एक बॉम्बर एयरक्राफ्ट है। तो आपको याद रखना है सिर्फ नाम इसका, बी ट्वेंटी वन रेडर कहाँ का है ये? यूएसए का है, ये याद रखना है आपको। बात कर लेते हैं नेक्स्ट। तो ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन बीबीसी ने अभी हंड्रेड मोस्ट इन्फ्लुएंशियल वीमेन का जो है वो लिस्ट पब्लिश की है। उसमें भारत की चार वीमेन जो हैं उनको शामिल किया गया है। किस किस क्षेत्र में मिलता है? पॉलिटिक्स में मिलता है, साइंस, स्पोर्ट और एंटरटेनमेंट एंड लिटरेचर। कौन कौन सी हैं यहाँ पे भी हम दे सकते हैं। आप pdf मैं अपने YouTube channel Bpositive, sorry हम telegram channel Bpositive में डाल देता हूँ, आप वहाँ से लिंक मैं दे दूँगा यहाँ डिस्क्रिप्शन में, तो आप वहाँ से जाके पीडीएफ भी दे सकते हैं ताकि आपको और अच्छे से आसानी से समझ में आ जाए। तो अगर हम बात करें कौन कौन से हैं वो, तो एक तो ये प्रियंका चोपड़ा है, ऑथर गीतांजलि श्री हैं, इसके बाद एस्ट्रोनॉट सिरसा बंडला हैं और सोशल वर्कर हैं स्नेहा जला, जवाले, उनको मिला हुआ, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट। तो दीना बोलुआर्टे, ठीक है, ये पहली पेरू की फीमेल प्रेसिडेंट बनी हुई हैं, आपको याद रखना है, पेरू की बनी हुई हैं। कमेंट में आप बताइए पेरू किस कंटिनेंट में पाया जाता है, ठीक है, आपको बताना है। चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट। तो नेक्स्ट है आईपीएल जो है वो सबसे ज़्यादा सर्च करने वाला गूगल में वर्ड बन गया है। अगर हम बात करें और कौन-कौन से हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आईपीएल सबसे टॉप पर है। इसके बाद कोविन जो कोरोना की वैक्सीन थी उसके लिए, फिर फीफा वर्ल्ड कप जो तीसरे नंबर पे। हालांकि इस ज़्यादा नहीं पूछा जाएगा, मेनली पूछा जाएगा एग्जाम्स में कि टॉप वर्ड सर्चिंग में कौन सा रहा, तो आईपीएल रहा है, आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट बढ़ लेते हैं। मीराबाई चानू, आप जानते हैं हमारे देश की बहुत महान वेट लिफ्टर हैं। उन्होंने अभी वर्ल्ड चैंपियनशिप हुआ है वेट लिफ्टिंग का, कहाँ हुआ है? कोलंबिया में, वहाँ उन्होंने सिल्वर जीता है, तो याद आपको याद रखना है। इमेज मैंने उनको दे दी है, ये देख लीजिए, बहुत मेहनती हैं। चलिए इसके बाद है ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने ग्लोबिन मोड, ये आप इमेज में देख पा रहे होंगे, ग्लोबिन मोड वर्ड को वर्ड ऑफ द ईयर 2022 माना है। किसने माना है? ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने, याद रखना है। मैंने इससे पहले अपने जो करंट अफेयर के उसमें सेशन लिए हैं उसमें और भी जो वर्ड माने गए हैं उनके बारे में बताया है, बट ये ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने माना है तो हमें ये याद रखना है। अब बात कर लेते हैं ग्लोबिन मोड का मतलब क्या होता है। तो यहाँ से इसका मीन्स मैंने बताया है, a type of behavior which is unapologetically self-indulgent, lazy or greedy and that rejects social norms। समझ में आ गया ना कि ऐसा मानसिक विकार मान सकते हैं या मानसिक प्रवृत्ति का इंसान मान सकते हैं या ऐसी मानसिक प्रवृत्ति मान सकते हैं जो कि सोशल नॉर्म्स को रिजेक्ट करती है और खुद स्वतः ही बस अपने में मगन रहने वाली बात है, मगन इन अ रॉन्ग वे, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट। तो नेक्स्ट अगर हम बात कर लेते हैं, इंडियन ओरिजिन टीचर हैं वीना नायर, ठीक है, वीना नायर ऑस्ट्रेलिया में इन्होंने 2022 prime minister's prize for excellence award जीता है, आपको याद रखना है। ये उनकी इमेज है, ये भी आप याद रखिएगा। ये साइंस की टीचर हैं। तो हमारे लिए जानने के लिए ये ज़रूरी हो जाता है कि वीना नायर हैं क्या और कौन सा अवार्ड जीता है। तो एक ये इंडियन ओरिजिन के ऑस्ट्रेलिया में रहती हैं। चलिए इसके बाद मेघना, मेघना अहलावत फर्स्ट फीमेल प्रेसिडेंट चुनी गई हैं table tennis federation of India की, आपको याद रखना है। ये है मेघना अहलावत जी। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
इमेज से थोड़ा सा हो जाता है। और आप देख रहे होंगे कि मैंने सारे वीमेन सेंट्रिक लिए हैं, क्योंकि होता है आजकल एग्जाम्स का थोड़ा सा चल रहा है कि ज़्यादा वो होते हैं, तो याद रखना है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। एग्जाम से पूछा जा सकता है कि ऑपरेशन 777 है क्या, तो हमें ये बताना है कि यह एक ड्रोन यात्रा है जो कि एडुकेट करेगी या डेमोन्स्ट्रेट करेगी, इफिशियंसी बताएगी किसके किसके बारे में कि drones different different agriculture uses में कैसे काम कर सकते हैं। और ये 777 डिस्ट्रिक्ट इंडिया के उसमें दिखाया जाएगा। तो ऑपरेशन सेवेंटी सेवन, सॉरी, 777 किससे रिलेटेड है? ड्रोन यात्रा से, जो कि एग्रीकल्चरल कैसे उससे हम फ़ायदा ले सकते हैं वो बताएगा। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। RBI sign currency swap agreement with Maldives. Maldives के साथ हमने करेंसी स्वैप किया है। बहुत पहले हमने आपको बताया है, हमारा एक प्रो-, प्रोग्राम आता था आ, पाँच का पंच, जिसमें हमने इस तरीके से सारे वर्ड्स को बहुत अच्छे से डिस्क्राइब किया था। करेंसी स्वैप का मतलब होता है अगर दो देश आपस में करेंसी स्वैप कर रहे हैं, हालांकि आपको पता ही होगा तो फिर से बता देता हूँ कि अगर दो देश आपस में करेंसी स्वैप एग्रीमेंट कर लेते हैं, इसका मतलब है कि वो दोनों देश आपस में उन देशों की ही जो करेंसी है उससे ट्रेड कर सकते हैं। मान लीजिए कि मालदीव का मालदीव रुपया है और इंडिया का तो रुपया है, तो जब ये दोनों आपस में एग्रीमेंट करेंगे तो हम मालदीव का पैसा रुपया जो है करेंसी है वो ले लेंगे और मालदीव हमारी इंडिया की जो करेंसी है वो ले लेगा। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट हमारा जो पॉइंट है या टॉपिक है या बोल सकते हैं फैक्ट है। यूएस ने पहली बार वन डॉलर और फाइव डॉलर के नोट की वैल्यू पर दो वीमेन जो हैं उनके सिग्नेचर किए हैं। पहली बार ऐसा हो रहा है कि नोटों में जो वीमेन है उनका साइन हो रहा है। कौन-कौन है? जेनेट येलेन, अगर हम बात करें जेनेट येलेन और लिन मलरबा, ठीक है, ये दो लोग हैं। ये यूएस जो अमेरिका है उसकी फाइनेंस मिनिस्टर्स हैं, ठीक है, फाइनेंस सेक्रेटरी हैं। तो आपको याद रखना है जेनेट येलेन और लिन एलरबा, नाम पूछा जा सकता है क्योंकि फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ है। ये भी पूछा जा सकता है कि किस किस नोट में हुआ है, तो हमें याद रखना है वन डॉलर और फाइव डॉलर के नोट में। एक चीज़ यहाँ पे मैं आपको और बता देता हूँ कि यूएस की जो करेंसी नोट्स हैं उनको बोला जाता है ग्रीन बैक, ये भी याद रखना है आपको, मतलब काफ़ी मतलब फेमस है, ग्रीन बैक नाम से जाने जाते हैं। ये उन दोनों जो लेडीज़ हैं उनकी इमेज है, आप उनको गौर से देख सकते हैं। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट लेजेंडरी हमारी जो एथलीट थी पीटी उषा, जिनका पूरा नाम था पिल, <laughs> पढ़ लेना मुझे तो थोड़ा सा, सा टंग ट्विस्ट हो जाएगा, पिल्ला वुलकंडी थिक्कर बरम्बिल उषा, ठीक है, जनरली पीटी उषा हैं। इनको फर्स्ट फीमेल प्रेसिडेंट चुना गया है, किसके लिए? इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन, काफ़ी बड़ी ये आ, क्या कहते हैं एक कमेटी होती है, उसके ये हेड चुने गए हैं, प्रेसिडेंट चुने गए हैं, याद रखना है। हाँ, एक चीज़ और बता दूं कि जो अभी अब हमारे वाइस चेयरमैन हो रहे हैं राज्यसभा के, उनको भी उनके भी इलेक्शन के लिए पीटी उषा का नाम दिया गया है। इसके बाद न्यूजीलैंड गवर्नमेंट ने देश का या बोल सकते हैं विश्व का पहला tobacco law ban smoking pass कर दिया है। तो आपको याद रखना है, पूछा जा सकता है कि हाल में ही किस देश ने टोबैको को या स्मोकिंग को बैन किया है, तो वो है न्यूजीलैंड। चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट फैक्ट की। तो eighth Indian international science festival जो है वो 2022 का कहाँ होगा? भोपाल में होगा। तो ये कभी-कभी आ जाता है, अगर आप एमपी से हैं तो वहाँ का अगर एमपी पीसीएस होगा तो वहाँ पूछा जा सकता है। चलिए इसके बाद इंडिया विश्व का पहला देश बन गया है जो कि अपने सैटकॉम सैटेलाइट कम्युनिकेशन के स्पेक्ट्रम को बेचेगा, ठीक है, को ऑक्शन करेगा। अब थोड़ा सा हम आपको यहाँ पर बता सकते हैं कि सैटेलाइट कम्युनिकेशन होता कैसे है। तो हमने देखा कि ये हमारे अर्थ हैं, रिसीवर लगे होते हैं, हमने एक सैटेलाइट भेजा, इसमें ट्रांसपोंडर लगा होता है, ठीक है, हम टी आर उसको डोनेट कर सकते हैं, ये एंटीना लगा होता है। इसके बाद हमारे यहाँ पे मान सकते हैं कि हमारे फ़ोन्स होते हैं। तो इस तरीके से सैटेलाइट कम्युनिकेशन इस्टेब्लिश होता है। तो ये क्या होता है कि इसके बीच में ये जो होता है ना, ये एक स्पेक्ट्रम होता है, फ्रिक्वेंसी रेंज काम करता है। इसी स्पेक्ट्रम को बेचने की बात अब भारत सरकार कर रही है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ लेते हैं। यूएन ने नमामि गंगे प्रोजेक्ट को वर्ल्ड के टॉप टेन इनिशिएटिव में रखा है। आपको याद रखना है, यूएन ने एग्जाम से पूछा जा सकता है कि कौन से भारत के इनिशिएटिव को यूएन यूएन ने टॉप के टेन इनिशिएटिव में रखा है, तो नमामि गंगे को रखा है। बहुत ही बड़ा प्रोजेक्ट था ये, और था, था क्या अभी भी चल रहा है वो। <clears throat> चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट। टोक्यो ने एक स्कीम निकाली। टोक्यो कहाँ? जापान की राजधानी। उसने कहा कि आपके जो भी घर बनेंगे उसमें 2025 के बाद जो भी घर बनेंगे उसमें जो सोलर पैनल है वो लगाना मैंडेटरी हो जाएगा। जो सोलर पैनल है उसको लगाना मैंडेटरी हो जाएगा। अगर आप इमेज देखें तो आने वाले समय में ऐसे घर हो जाएंगे, आपकी छत की छत बन जाएगी और आप एनर्जी को बहुत अच्छे से यूज़ कर पाएंगे। ऐसा क्यों? क्योंकि जापान जो है वो पांचवा सबसे ज़्यादा कार्बन एमिटर देश है। तो इस चीज़ को दिमाग में रखते हुए जापान की सरकार ने ये कदम उठाया है। चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट, न्यूयॉर्क और सिंगापुर। अभी एक लिस्ट बनी हुई है most expensive cities for education, और बोल सकते हैं इन द टर्म्स ऑफ क्या बोलते ट्यूशन फीस या यूनिवर्सिटीज़। तो न्यूयॉर्क और सिंगापुर को सबसे मोस्ट एक्सपेंसिव सिटीज़ माना गया है in terms in terms of education. चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। इंडिया ने अनाउंस किया है अपना कैंडिडेचर। आपको पता ही है यूएनएससी यूनाइटेड जो नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल होती है उसमें नॉन परमानेंट मेंबर जो एक साल के लिए बनते हैं उसके लिए कब के लिए? ट्वेंटी एट ट्वेंटी नाइन के लिए। इंडिया इससे पहले आठ बार, याद रखना है आपको, आठ बार यूएनएससी का नॉन परमानेंट मेंबर बन चुका है। कब कब बन चुका है मैंने ईयर यहाँ पे देख रखे हैं, आप पॉज करके वीडियो को एक बार पढ़ लीजिए। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। तो ग्लोबल फूड सिक्योरिटी इंडेक्स 2022 की रिपोर्ट रिलीज हुई है। रिपोर्ट रिलीज कौन करता है? British weekly the Economist. India की रैंक इसमें कितनी आई है? 68। ओके, तो आपको याद रखना है। चलिए ने, नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नासा ने लॉन्च किया है इंटरनेशनल मिशन स्वेट। ठीक है, स्वेट का फुल फॉर्म जो है वो है surface water and ocean topography. ठीक है, ये है इसका फुल फॉर्म। तो किसने किया है? नासा ने किया है। किसके लिए किया है? To survey अर्थ वाटर की अर्थ में और कहाँ कहाँ पानी की उपलब्धता है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। Twenty second edition FIFA World Cup twenty twenty two खत्म हुआ। कहाँ हुआ था ये आपको पता है होना चाहिए, कतर में हुआ था। कौन जीता? अर्जेंटीना जीता है। किसको हराया है? फ्रांस को हराया है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं ये कौन सा सेशन था? ट्वेंटी सेकेंड था। अभी ट्वेंटी थ्री जो है वो कहाँ होने वाला है? यूएसए, कनाडा, मैक्सिको में होगा। कब होगा? 2026 में, क्योंकि चार साल बाद होता है। कोई भी वर्ल्ड कप होता है, चाहे वो Cricket का हो, चाहे फुटबॉल का हो, चाहे वो हॉकी का हो, चार साल बाद होता है, ये आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। जम्मू कश्मीर की एक ब्यूटी क्वीन है सरगम कौशल। ठीक है, सरगम कौशल, इनकी इमेज मैंने आपको यहाँ पे दे रखी है, आप देख सकते हैं इनको। तो ये जीती हैं Mrs World, <clears throat> sorry Mrs World. एक तो मिस वर्ल्ड होता है, एक होता है मिसेस वर्ल्ड। तो मिसेस वर्ल्ड 2022 का टाइटल उन्होंने जीता है। कहाँ हुआ था ये? तो ये हुआ था लास वेगास। लास वेगास कहाँ है आपको पता ही है। इनके हस्बैंड जो हैं वो इंडियन नेवी में सर्व करते हैं, तो बहुत अच्छी बात है उन सभी लोगों के लिए जो डिफेंस पर्सनल हैं, और बहुत बहुत बधाई बीइंग डिफेंस पर्सनल और बाकी अदर और चीज़ों के लिए। ये हैं उनकी इमेजेस जीती हुई हैं, तो आपको याद रखना है। सरगम कौशल आपको नाम याद रखना है। कहाँ की हैं ये, कहाँ इनका बोर्न हुआ था? जम्मू एंड कश्मीर में। चलिए इसके बाद है एक बुक टाइटल, बुक का नाम है the light we carry overcoming in the American uncertain times. किसने लिखी है? मिशेल ओबामा ने। ठीक है, तो पूछा जा सकता है क्योंकि ऐसे लोग बहुत बड़े इन्फ्लुएंशियल होते हैं। ये उनकी बुक है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है, द लाइट वी कैरी. इसके बाद नेक्स्ट है, तमिलनाडु गवर्नमेंट ने एक स्कीम लॉन्च की है जिसका नाम है फ्रेंड ऑफ लाइब्रेरी। इसमें क्या होगा कि बुक्स जो हैं वो डायरेक्टली लोगों को दी जाएंगी जो कि मतलब एक्सेस नहीं कर सकते हैं, जो कि स्टेट की स्टेट रन जो लाइब्रेरीज हैं, तो उनको घर बैठे उनको उनका नाम साइन करवा लिया जाएगा और उनको बुक मिल जाएगी। तो ये पूछा जा सकता है एग्जाम्स में कि फ्रेंड ऑफ लाइब्रेरी किस स्टेट ने अभी चालू किया है, तो तमिलनाडु ने। बात कर लेते हैं next, Spanish tennis star Rafael Nadal male में और पुलिस प्लेयर इगा स्वेस्तेक। ठीक है, पुलिस मतलब पोलैंड, ठीक है, यहाँ पे आप ज़्यादा वो मत कीजिएगा, पोलैंड की प्लेयर हैं इगा स्वेटेक, ये फीमेल हैं। इन लोगों ने जीता है या इनको चुना गया है International Tennis Federation player of the year 2022। आप इमेज में देख सकते हैं, ये राफेल नडाल जी हैं और ये ईगा जी हैं। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं, UAE to host thirtieth WTO minister meeting in 2024। तो आपको याद रखना है, कभी-कभी मीटिंग्स कहाँ कौन सी हेल्ड होगी उसके बारे में पूछ देते हैं, ये उसका इमेज दे रखा है हमने। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं प्रलय। एग्जाम्स में आ जाएगा कि प्रलय क्या है, तो प्रलय एक बैलिस्टिक मिसाइल है। हाँ, कमेंट में बताइएगा कि प्लस, अ, बैलिस्टिक मिसाइल्स और क्रूज मिसाइल्स क्या होती हैं। तो प्लीज़ अगर आप <laughs> थोड़ा सा भी लग रहा है कि ये सेशंस आपको फ़ायदेमंद पहुंचा रहे हैं तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आप कमेंट में नहीं बताना चाहते हैं तो आप एटलीस्ट एक बार बैलिस्टिक और क्रूज़ में डिफरेंस देख लीजिएगा। तो एक बैलिस्टिक मिसाइल है प्रलय, जो कि टारगेट कर सकती है पन-, पा-, डेढ़ सौ से पाँच सौ किलोमीटर तक। मिसाइल है, आपको याद रखना है। किसने बनाई है? डीआरडीओ। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। वजीर, वजीर क्या है पूछा जा सकता है, तो ये एक फिफ्थ स्कॉर्पियन सबमरीन है जो कि इंडिया को डिलीवर्ड की गई है प्रोजेक्ट 75 के तहत। तो प्रोजेक्ट 75 था जिसमें सिक्स, आई थिंक सिक्स ही था या सेवन था, सिक्स था, जो इसमें सिक्स सबमरीन जो हैं वो बनाने के लिए बोला गया था, तो पांचवी दे दी गई है, एक और वेटिंग है, ठीक है। चलिए इसके बाद है इंदौर के एमपी, सॉरी इंदौर जो कि मध्य प्रदेश में है, कंट्री का पहला इन्फेंट्री, जो आर्मी होती है ना इन्फेंट्री, उसका म्यूजियम बना है। तो वहाँ पे दिखाया जाएगा कि कैसे हम जो सिपाही होते हैं या, अ, कोई एक्टिविटीज़ होती है तो कैसे आउटकम की जाती है, उनके पहनने के कपड़े क्या रहते हैं, क्या-क्या वो इक्विपमेंट लेके चलते हैं। तो म्यूजियम बना हुआ है, फर्स्ट इन्फेंट्री बना है इंदौर में जो कि एमपी में है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं थ्री न्यू कल्चरल साइट्स, कौन-कौन सी? सन टेम्पल, मैंने यहाँ पे इमेज भी दे रखी है, आप देख सकते हैं, ये इमेज दे रखी है। सन टेम्पल जो कि मोधेरा में है, मोधेरा कहाँ? गुजरात में। Historic Vadnagar town, historic Vadnagar town ये भी गुजरात में है। इसके बाद रॉक कट रिलीफ स्कल्पचर कहाँ के हैं? ये त्रिपुरा के। इनको ये, ये और ये, इनको यूनेस्को के जो टेंटेटिव लिस्ट है उसमें रखा गया है। टेंटेटिव लिस्ट का मतलब होता है कि पहले कुछ ऐसे जो धरोहरें होती हैं उनको हम टेंटे-, जो टेंटेटिव लिस्ट होती है उसमें रखते हैं, इसके बाद उनको फिर हम यूनेस्को का जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट है वो डिक्लेयर कर देते हैं। तो अभी इन तीन का रखा गया है, आई होप आगे इनको यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज बना दिया जाए। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अर्नला, या बोल सकते हैं अर्नल। ये इंडियन नेवी ने लॉन्च किया गया है। एक एंटी सबमरीन वॉरफेयर है जो कि सैलो वाटर मतलब उथले हुए पानी में काम कर सकता है। ये इसकी इमेज है, आप इसको पॉज करके देख सकते हैं कि कहाँ कहाँ क्या क्या चीज़ें हैं, ठीक है। अगर हम बात करें सबमरीन की, तो आप जानते हैं सबमरीन पानी के नीचे घुस के युद्ध करने के जो इक्विपमेंट्स होते हैं, या बोल सकते हैं जो टैंक्स टाइप होते हैं, या जो हम बोल सकते हैं कि जो मशीन्स होती हैं वो होती हैं। चलिए, मैंने आपसे बहुत पहले डिस्कस किया था कि ब्लाइंड t20Cricket हो रहा है, जिसमें इंडिया ने जीता है बांग्लादेश को हरा के, आपको याद रखना है। इसके बाद हमें यह भी याद रखना है कि अजय कुमार रेड्डी, कभी कभी एग्जाम से पूछ पूछ दिया जाता है कि अजय कुमार रेड्डी कौन है, तो एक इंडियन ब्लाइंड Cricket टीम के कैप्टन है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं वायाकॉम, ठीक है, वायाकॉम 18 को ओलंपिक गेम्स जो पेरिस में होंगे 2024 में, उसके ब्रॉडकास्टिंग के राइट्स मिल गए हैं अक्रॉस इंडिया और इंडियन सब कंटिनेंट में, जो एशिया सब कंटिनेंट है। चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट, साहित्य अकादमी अवार्ड मिला हुआ है लिटरेचर का December 2022 में, किसको दिया गया है? एम राजेंद्रा को। किसके लिए? काला पानी उनकी एक बुक है, ठीक है। यहाँ पे हमने साहित्य जो अकादमी का है उसका वो दिखा दिया कि कैसे होता है, क्या बना होता है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि साहित्य अकादमी का जो जो लोग ये मिलता है चिन्ह, इसमें क्या-क्या होता है वो पूछा पूछ दिया जाता है, तो आप एक बार अपने सरसरी निगाहों से देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं, गोवा पहली बार होस्ट करेगा टेबल टेनिस सीरीज का इवेंट, ठीक है। टेबल टेनिस का इंडिया में वैसे बहुत कम आ, मिलता है प्रोत्साहन, बट अभी कब करेगा? 2023 में, ओके। चलिए नेक्स्ट है, इंडिया जापान ने पहली बायलेटरल एयर कॉम्बैट एक्सरसाइज की है, एयर कॉम्बैट, जिसका नाम है वीर गार्डियन 23। कहाँ हुई है वो? जापान में, याद रखना है, जापान और इंडिया की पहली एयर, मतलब एयरफोर्स वाली, ठीक है, एयरफोर्स की है। चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट, तो आईआईटी कानपुर ने डेवलप किया है एक आर्टिफिशियल हार्ट। तो होता नहीं है कि लोगों का दिल टूट जाता है, अब कानपुर वालों का दिल नहीं टूटेगा, हालांकि कानपुर वालों का पूरे देश का ही नहीं तोड़ने देंगे। तो आपको याद रखना है, अगर कोई पूछता है कि कहाँ आर्टिफिशियल हार्ट बनाया गया है, तो कानपुर, आईआईटी कानपुर में बनाया गया है। चलिए बात कर लेते हैं फॉर्मर मालदीवियन प्रेसिडेंट अब्दुल्ला यमीन, जिनके ऊपर करप्शन के चार्जेस लगे हुए हैं मनी लॉन्ड्रिंग के, और इनको 11 साल की सज़ा मिली हुई है, ठीक है। ये हैं अब्दुल्ला अमीन। तो देखिए कि प्रेसिडेंट थे, मतलब करप्शन किसी भी लेवल में हो सकता है, आप देश के सबसे बड़े पद पर थे फिर भी आप करप्शन कर रहे हैं। चलिए बात कर लेते हैं एकलव्य पुरस्कार की। तो एकलव्य पुरस्कार मिला हुआ है स्वाति सिंह को, ये हैं स्वाति सिंह, ठीक है, साइकिलिस्ट हैं देश की, काफ़ी युवा और अच्छी हैं, तो इनको एकलव्य पुरस्कार मिला हुआ है, स्वाति सिंह हैं। इसके बाद मिलता क्या क्या है उसमें देख लेते हैं, 5 लाख रुपए मिलते हैं और एक साइटेशन मिलता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है महाराष्ट्र पहला स्टेट बन गया है जिसने लोकायुक्त बिल पास किया है, ठीक है। तो आपको याद रखना है लोकायुक्त बिल पास करने वाला पहला स्टेट कौन सा है? महाराष्ट्र है। आप ये इमेज देख रहे हैं, ये पेले की है, जो कि ब्राज़ील के बहुत अच्छे लीजेंड फुटबॉलर थे, तो इनका भी देहांत हो गया, आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ पुलिस ने कैंपेन चलाया था जिसका नाम था निजात, ठीक है। किसके लिए हुआ था? ये हुआ था कि जो ड्रग ट्रैफिकिंग ट्रैफिकिंग होती है या जो ड्रग पेडलर्स होते हैं बेचने बेचने वाले या ड्रग को बेचने के बीच में कमाने वाले, उनके खिलाफ चलाया था। तो इसको एक अवार्ड मिला हुआ है IACP, जिसका फुल फॉर्म है international association of chief of police, ठीक है। ये यूएस का एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसने अवार्ड दिया है इसके, इस कैंपेन को, निजात कैंपेन को, कि बहुत अच्छा कैंपेन था। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं उड़ीसा का धनु यात्रा। देखिए इसमें दो चीज़ें याद रखें, एक तो धनु यात्रा कहाँ का है, उड़ीसा का है। क्या थिएटर परफॉर्मेंस है, ये फिर से शुरू हो गया है। तो आपको याद रखना है कि सबसे बिगेस्ट ओपन थिएटर परफॉर्मेंस वाला ये एक बोल सकते हैं नाटक जो नहीं होते नाटक मंडली, वो है, बोलता है, बोला क्या जाता है धनु यात्रा, एंड कहाँ का है, उड़ीसा का है। तो ये था दिसंबर महीने का करंट अफेयर। आई होप आपको अच्छा लग रहा होगा। बाकी यहाँ तक अगर आप आए हैं तो अपना और अपना ख्याल बना के रखिए। जय हिंद।